इंदौर से खबर, जहाँ एमवाय अस्पताल में बच्चा चोरी का एक मामला सामने आया है। कई घंटे बीत जाने के बाद भी बच्चे का कोई सुराग नहीं लगा है। यहाँ पर एक महिला जो नर्स बनकर आई और उसने बच्चा चोरी कर लिया। सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, जिसमें महिला बच्चे को ले जाती नजर आ रही है। पुलिस ने अज्ञात महिला चोर के खिलाफ केस दर्ज किया है। सीसीटीवी फुटेज में संदिग्ध महिला की तलाश जारी है। संयुक्तागंज थाना क्षेत्र का यह मामला बताया जा रहा है। इस खबर पर ज्यादा बातचीत के लिए हम रुख करेंगे हमारे संवाददाता अखिलेश सेन का, हमारे साथ लाइव जुड़ गए। अखिलेश, अपने आप में एक बड़ी लापरवाही ये पूरा मामला बताता है। प्रदेश के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल से एक महिला बच्चा चुरा कर ले जाती है। अस्पताल का मिसमैनेजमेंट, प्रबंधन दोषी इस पे साफ नजर आ रहा है। क्या अभी तक किसी तरह की प्रतिक्रिया अधीक्षक की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से आई है?
बिल्कुल दीपक, जो जैसा कि आपने कहा कि मैनेजमेंट और जो प्रबंधन है उसकी बड़ी लापरवाही यहाँ पर सामने आई है, जिसमें साफ तौर पर ये जो लापरवाही है देखी जा रही है। लेकिन फिलहाल में जो अभी तक जो अधिकारी है, जो प्रबंधन है और जो अधीक्षक है वो खुलकर अभी मीडिया के सामने नहीं आए और ना ही किसी से बात की है और ना ही परिजनों से इस बारे में कोई बात की गई है। लेकिन इसमें साफ तौर पर कहा जा रहा है कि जो मिसमैनेजमेंट या कहीं ना कहीं पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जो पूरा मामला था ये शनिवार का है, जहाँ पर एक आ, अपने मालवा मिल के पंचम के फेल की एक महिला को, रानू नामक महिला को यहाँ पर एडमिट किया गया था। उसके पेट में हल्का सा दर्द था और उसके बाद रविवार को उस महिला की यहाँ पर डिलीवरी हुई थी और डिलीवरी के कुछ घंटों बाद ही बच्चा यहाँ से चोरी हो गया, जिसमें एक महिला संदिग्ध सीसीटीवी में दिखाई दे रही है। बताया जा रहा है कि जब पूरे परिवार से जब बातचीत की गई दीपक, तो और जो बच्चे की जो नानी थी जब उससे बात की गई तो उसने बताया कि जो एक महिला यहाँ पर आई थी और मास्क पहनकर आई थी और उसने अपने आप को नर्स बताया था और नर्स बताने के साथ ही बच्चे को जब उसने चेक चेक किया तो उसमें इसमें बताया गया था कि बच्चे की जो सांसें हैं जो धीमी चल रही है और उसको लेकर उन्हें बड़े डॉक्टर को दिखाना है, इसको लेकर हमारे साथ चलिए। उसके बाद जो महिला है और जो वो जो संदिग्ध नर्स थी वो दोनों बच्चों को लेकर वार्ड से बाहर आ गई और फिर बाहर आने के बाद जो नर्स, जो संदिग्ध नर्स है उसने बताया कि जो महिला उसकी नानी को बताया कि इसकी पर्ची बनवा लीजिए आप यहाँ पर जाकर काउंटर पे, और वो महिला जो पर्ची बनवाने के लिए गई और उसके बाद ये जो नर्स थी यहाँ से रफू चक्कर हो गई। फिलहाल में जो पुलिस है उसने सीसीटीवी के आधार पर महिला की तलाश शुरू कर ली है और मुकदमा दर्ज कर लिया। लेकिन इसमें एक बड़ी बात सामने ये आ रही है दीपक की, जिस प्रकार से यहाँ का स्टाफ का और प्रबंधन का रवैया मरीजों के और परिजनों के प्रति है वो कहीं कहीं पर सवालों के घेरे में खड़ा होता है, क्योंकि जब इस इस परिवार से जब बातचीत की और जो इस परिवार ने जब प्रबंधन से बात करने की कोशिश की गई तो यहाँ के जो डॉक्टर है, नर्स है और जो गार्ड है, इन लोगों ने ये कहीं ना कहीं पर इन लोगों से अभद्रता करते हुए दिखाई दिए गए हैं। साफ तौर पर कहा जा सकता है दीपक कि जिस प्रकार से इंदौर इंदौर एमवाय अस्पताल प्रबंधन का जो मैनेजमेंट है, इसमें साफ तौर पर यह देखा जा सकता है कि जिस प्रकार से बसों के ऊपर लिखा रहता है कि यात्री अपने सामान की सेवा, सामान की देखरेख खुद करे, उसी प्रकार ये एमवाय प्रबंधन भी कहलाना चाह रहा है कहीं ना कहीं पे कि जो मरीज हैं वो अपने अपने जो परिजन है वो अपने मरीज का खुद देखभाल करें। यहाँ पर डॉक्टर या प्रबंधन किसी प्रकार से कोई जिम्मेदार नहीं है।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने अखिलेश, एक बड़ी लापरवाही का पूरा मामला इसमें साफ स्पष्ट नजर आ रहा है।
दीपक।
धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस खबर पर बातचीत करने के लिए। फिलहाल पुलिस इस फुटेज के आधार पर महिला की तलाश कर रही है, लेकिन अब तक बच्चे का कोई सुराग नहीं लगा है।